Hello everyone, कैसे हैं आप लोग I hope कि आप सब लोग ठीक ठाक हैं और हमारी country के लिए in fact मैं कहूंगे कि पूरे world के लिए ही इस वकत थोड़े tough times चल रहे हैं और आपने अपना बहुत बहुत खयाल रखना है हम सब लोग जानते हैं कि हमें अपना खयाल कैसे रखना है जब तक कि बहुत जरूरी ना हो आपने घर से बहार नहीं निकलना है और अगर आपको घर से बहार जाना पड़ रहा है तो आप अपने साथ sanitizer जरूर लेकर जाएं मास अच्छे से पहने और देखे मैंने हमेशा कहा है कि कुछ भी रुकता नहीं है चाहें वो खुशी हो चाहें वो गम हो तो ये टफ टाइम भी जरूर निकल जाएगा जल्दी निकलेगा और फिर से पहले जैसे दिन आएंगे बस आप लोग अपना बहुत खयाल रखें और आप सब लोग मेरी प्रेयर्स में हैं मैं रोट सुभा मेडिटेट करती हूँ तो आप सब लोगों को positive vibrations देती हूँ और यही दुआ करती हूँ कि सब की health बहुत अच्छी रहे तो चलिए जी शुरू करते हैं कामिंग वीक का सापता ही क्राशी फल ये 24th में से लेकर 30th में तक की आपकी tarot readings हैं tarot predictions हैं और अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं subscribe किया है तो please like, share और subscribe करें इसके साथ साथ अगर आप daily tarot reading में interested हैं तो आप मेरा insta page भी visit कर सकते हैं जिसका link आपको नीचे description box में मिल जाएगा और दूसरी बात इस reading को आप किसी भी sign के हिसाब से देख सकते हैं sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियां होती हैं उसके according भी आप इस reading को देख सकते हैं और अगर आप मुझ से पूचेंगे तो मैं आपको यही कहूंगी कि जिस sign को आप अभी तक follow करते आए हैं आप जिस sign के हिसाब से आप अपनी readings को देखते आए हैं सुनते आए हैं आप उसी sign को follow करें तो चलिए जी शुरू करते हैं coming week का साबता ही क्राशिफल तो चलिए एरीज आप लोगों के लिए देखें कि coming week क्या लेकर आ रहा है क्या energies हैं तो हमारे पस professional friend के लिए cards है material harvest and candle material harvest card को अगर आप देख पा रहे हैं तो एक figure के पीछे light है और उनके सामने बहुत अच्छा खाने पीने का समान रखा हुआ है और कुछ ऐसी ही energies आप लोगों के लिए दिख रही है तो सबसे पहली चीज ये card कहता है कि materialistic या tangible चीज़ों से related कोई फाइदा आपको इस week हो सकता है या फिर इस week आपको ऐसा लग सकता है कि भई अब इन चीज़ों से related आपको gain हो सकता है फाइदा हो सकता है कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि पैसे related कोई फाइदा आपको इस week हो रहा है और in general के लिए अगर हम देखें तो पीछे किसी भी life के area में और specifically professional life में अगर आपने बहुत effort करे थे बहुत महनत करी थी इस week आपको उसके positive results मिल सकते हैं और किसी level पे एक satisfaction रह सकती है किसी level पे आपको ऐसे लग सकता है कि भाई अब आप self sufficient हो गए हैं जितना आपको चाहिए था जो आपको चाहिए था वो किसी level पे आपको मिल गया है या फिर जिस डारेक्शन में आप चल रहे हैं उसमें आगे जाके आपको ऐसी चीजें मिल सकती हैं और कहीं देखिए material harvest का काट self mastery की भी बात करता है तो पीछे अगर कुछ चीजें आप नहीं कर पा रहे थे ये सब के लिए differ कर सकता है हो सकता है आप focus नहीं कर पा रहे थे जितना gain आप चाह रहे थे उतना gain नहीं मिल रहा था या जो आपके आसपास के लोग हैं उनके साथ एक bonding नहीं कर पा रहे थे तो again मैं कहूंगी कि ये सिरफ मैंने आपको examples दिये हैं कोई भी चीज जिसको आप overcome नहीं कर पा रहे थे उसको भी इस week आप overcome करते वे दिख रहे ह हैं एक अलग सा confidence एक अलग सा satisfaction किसी लेवल पर इस week especially अपनी professional life से related आता हुआ दिख रहा है और दिखिए यहां पर candle का card कहता है you will be shown the way तो दिखिए एक और चीज जो material harvest का card कहता है कि अब एक level शायद आपने achieve कर लिया है और इस week हो सकता है बहुत सारे लोगों के mind में हो कि भ इसको आगे बढ़ाएं कैसे और progress अपनी life में लेकर आएं कुछ लोगों के लिए हो सकता है literally किसी project पे काम कर रहे थे हैं किसी चीज पे काम कर रहे थे वो इस week complete हुआ है और जो भी आपने gain किया है उसको आप किस तरीके से आगे invest करें उसके ऊपर भी focus कर रहे हैं और candle का card again मैं कहूंगी कहता है you will be shown the way तो जो भी आप future के लिए इस week planning कर रहे हैं उससे related direction automatically आपको दिख सकती है या फिर automatically एक रास्ता आपको दिख सकता है कि भाई अब आगे आप कैसे बढ़े या फिर आगे आप कैसे और progress कैसे और growth अपनी professional life में specifically लेकर आएं और personal life के लिए आप ल test देखे observe card को अगर हम literally देखें तो इसका मतलब होता है देखना और चीजों को समझना इस card में भी अगर आप देखें तो मेरे ख्याल से 5 figures हैं और सभी एक दूसरे को देख रही हैं तो यहाँ पे देखें इस week जो भी आप personal life में कर रहे हैं उनको और समझना बहुत important है उनक इसका मतलब है कि इस week आप थोड़ा सा withdraw करें बहुत जादा actively किसी चीज में involved ना करें अपने आपको और हो सकता है बहुत सारे लोग ऐसी energies में हैं जहाँ पे आप actively involved नहीं कर रहे हैं जहाँ पे again मैं कहूंगी आप एक backseat ले रहे हैं और चीजों को और समझना चाहते हैं और जादा एक wisdom एक understanding इसी चीज से लेकर या पिर किसी भी personal life के area से लेकर आप लाना चाहते हैं और दिखे कहीं observe का card नजरिये की भी बात करता है तो जो भी आपका नजरिया है जिस नजरिये से आप चीजों को देख रहे हैं उसको भी थोड़ा सा check करने की ज़रत है कि भई जिस आंगल से आप देख रहे हैं वो सही है यहाँ पर थोड़ी सी flexibility लाने की ज़रत है अपने नजरिये को चीजों को देखने के बदलने की ज़रत है देखे ऐसा भी अगर आप करते हैं तो आपको एक different level की understanding है different level की wisdom उसी personal life के area से आएगी तो again देखे मैं कहूंगी आप impulsive ना हो जल्दबाजी ना करें क्योंकि देखे टी लीव से भी आप लोगों के लिए कार्ड है forest और ये कार्ड कहता है muddled unclear thinking तो किसी चीज को लेके confusion रह सकता है यहाँ फिर simply एक clarity नहीं है और देखे जब भी ऐसा होता है तो हमें again action initiatives नहीं लेना चाहिए हमें pause करना चाहिए हमें ची situation है उसके beyond आपने देखना है एक clarity लेकर आनी है कोई भी decision action या initiative लेने से पहले और अगर आप इस week नहीं लेंगे कोई भी action initiative तो मेरे ख्याल से जादा अच्छा रहेगा और यहाँ पे दिखिए guidance से आप लोगों के लिए card है waiting और दिखिए ये card और जादा confirm कर रहा है कि आप आपने बहुत सब्र बहुत patience के साथ इस week चीजों का इंतजार करना है और अपनी तरफ से actively किसी भी चीज में involved नहीं होना, participate नहीं करना and astrology से आप लोगों के लिए card है Aries और इसके हिसाब से red color आप लोगों के लिए लगी रह सकता है और significant day आप लोगों के लिए इस week रहेगा Tuesday तो ये था Aries आप लोगों के लिए coming week का सापता ही क्राशी फल और नीचे मुझे comment section पर जरूर बताएं कि ये कितना आपके साथ resonate किया, कितना आप connect कर पाए